बोधगया प्रखंड अंतर्गत हम खड़े हैं जानी बिगहा गांव में और ये गाफा पंचायत में पड़ता है। ये विरासत का एक धरोहर है। जब गुलामी की जंजीरों में भारत जकड़ा हुआ था तो इन रियासतों की अपनी बोलती होती थी, इनकी अपनी जिम्मेदारी होती थी, इनकी हाथों में ताकत हुआ करता था। बोधगया मठ के अधीन संचालित होने वाला ये जानी बिगहा का मठ में हम खड़े हैं, जहां हम आपको दिखा दें कि काफ़ी पुरानी बिल्डिंग तो है, लेकिन अब ये टूट रही है। नहीं तो सरकार देखने के लिए इस पर किसी तरह का कोई योजना की तैयारी की और नहीं बोधगया मठ के जो महंत और अलग अलग जो महंत बनते रहे उनके तरफ से कोई पहलू अपनाया गया जिसे संरक्षित किया जा सके। लेकिन वर्तमान दौर में मठ तो बर्बाद हुआ ही, धर्म के नाम पर राजनीति करने वाली जो सरकार है, बीजेपी के सरकार, खासकर हम कह सकते हैं कि हिंदू मुसलमान और राम मंदिर के जब बात होती है तो बीजेपी का पहला नाम लिया जाता है। हिंदुस्तान में दो सरकार चली, एक कांग्रेस ने चलाया तो दूसरा बीजेपी ने। तीसरी किसी व्यक्ति की सरकार नहीं बनी या नहीं किसी पार्टी का सरकार देश में वह बिहार में बना। लेकिन बिहार में लालू प्रसाद यादव की सरकार लंबे समय तक रही, उसके पहले कांग्रेस की सरकार रही और वर्तमान में लगभग 20 वर्षों से बिहार में सुशासन नीतीश बाबू की सरकार है। और इस सरकार में गरीबों का कितना अधिकार मिला उस पर हम चर्चा करेंगे। नल जल योजना कितना कारगर हुआ है उस पर हम चर्चा करेंगे। और गरीबों को तीन डिसमिल ज़मीन जो मिलती थी वो कितना मिला है उस पर भी हम चर्चा करेंगे। और बिहार के बोधगया में मठ की ज़मीन पर भूमाफियाओं या बिहार सरकार की ज़मीन पर भूमाफियाओं को जो नज़र जिस प्रकार है उस पर चर्चा करेंगे कि आखिर अधिकारियों के अधिकार कहाँ चला गया। राजा सत्ता का अधिकार तो समाप्त हुआ ही आज़ादी के साथ साथ, लेकिन जो किसान मजदूर थे उनकी मजदूरी पर भी अब आफत आने लगी। चूँकि हिंदुस्तान में जो महंगाई बढ़ते जा रही है उस महंगाई की जब हम बात करेंगे तो महंगाई इतनी आसमान में छू रही है और जो यहाँ के हमारे जो मजदूर हैं, किसान वर्ग के लोग हैं, उनकी मजदूरी कटौती हो रही है। ये अजीब और गरीब हिंदुस्तान बनता जा रहा है। लेकिन बिहार या के बिहार के अलग अलग राज्यों या जिलों में जो नक्सलवाद का एक लड़ाई जब चली थी, उस नक्सलवाद को भी हम आपको याद दिलाते हैं कि नब्बे के दशक में अस्सी के बाद नक्सलवाद एक चरम सीमा पर हुआ करता था और ये ये मठ का जो महंत हुआ करते थे, इनके खिलाफ ज़मीन के लिए किसान आंदोलन हुआ था और किसान ज़मीन के लिए अपना आंदोलन शुरू किए थे और उसके बाद सरकार के द्वारा किसानों को ज़मीन दी गई थी खेती करने के लिए।
उस ज़मीन को कहीं ना कहीं आज भूमाफिया अपने पूरे चंगुल में ले लिया और किसान और मजदूर जो है आप कहीं ना कहीं बेदखल होते जा रहे हैं ज़मीनों से, क्योंकि भूमाफियाओं के बड़े बड़े अपार्टमेंट और बिल्डिंग बन रही है और जहां सरकार के लोग उसे बढ़ावा दे रहे हैं, उसमें सरकारी अधिकारी भी शामिल होते हैं। कई उदाहरण हम लोग गया जिला में बोधगया में देखने के लिए मिला है। लेकिन इस गांव के लोगों से हम बात करेंगे कि क्या बदलाव हुआ है, ये आपका गांव क्या है, क्या परिवर्तन हुआ है।
यहाँ पर देखा जाए तो जिस समय महंत का राज था उस समय हमारे गांव की स्थिति बहुत ही दयनीय थी। कुछ लोग खुशहाल थे मगर कुछ लोगों का जीवन जो था वो <clears throat> बहुत ही दयनीय स्थिति था क्योंकि महंत का मतलब था राजशाही। यहाँ पर राजशाही का जीवन जी रहे थे लोगों के द्वारा। जिस तरह से राजा निरंकुशता का शिकार लोगों का करते थे उसी प्रकार पहले था मगर जब से महंत यहाँ गया लोगों के जीवन में और ही खुशहाली बढ़ा है।
सरकार के तो मतलब जो कार्य जो करने वाला जो जल नल वाला जो कार्य करते हैं उसे तो कई बार सूचना हम भी दिए हैं। बगल में मेरे घर तरफ़ जल नल वाला काम हो रहा था, बीच में का के खुदाई करके छोड़ दिया और फिर चला गया। कम से कम उसको दस बार नहीं बीस बार कॉल भी किए, उसको बात भी किए, फिर भी उसको काम अभी तक नहीं किया। अभी तक वहाँ पे ऐसी है जो कि मेरे घर तक अभी तक भी नहीं पहुँच पाया है।
अभी नाली के लिए अभी लड़ाई चल ही रही है। अभी हमरे के नाली तो एको बना है
ऐसा समस्या है।
अधिकारियों को ये जानकारी मिला,
टोटली तो बता जाए
जी।
गांव के लिए नाली बनी,
जी नहीं।
नहीं, नाली से अभी हम लोग के वार्ड में जो वार्ड हम लोग के सदस्य जो है गौतम रविदास, दस नंबर वार्ड में जो है गौतम रविदास है।
जी नहीं हम लोग तरफ़ नहीं बना है सर। इधर बना है। नाली सागर नहीं बना थोड़ा सा बाल बाकी में थोड़ा सा। और
अभी हम लोग के कुमारटोली में प्रजापति में अभी आज तक मतलब नाली के काम या गली के काम थोड़ा बहुत हुआ कि नाली के काम एक भी नहीं हुआ,
इंदिरा आवास और ये मनरेगा में काम हुआ कुछ?
कुछ नहीं
मनरेगा का तो बहुत यहाँ काम हुआ, पैसा की निकासी भी हुआ है,
हुआ, लेकिन जैसा होना चाहिए वैसा नहीं हो पाया अभी तक।
क्या कमियाँ रह गया था उसमें?
कमी है कि लोग आते हैं, नेता लोग आते हैं तो उन लोग बोलते हैं कि जेसीबी से मट्टी से मट्टी बढ़िया से दिया जाएगा, लेकिन यहाँ के लोग जो है ऐसे कार्यकर्ता जो है ये मजदूर लगा करके और काम करोगे, थोड़ा सा मट्टी डलवा करके और काम फिनिशिंग कर देता है, लेकिन काम।
और ये सवाल है क्योंकि इस पंचायत में नल जल योजना में जो काम होना चाहिए था उस पर सवाल खड़ी की जा रही है, बेहतर काम नहीं हुआ। लेकिन वही मनरेगा योजना के तहत जो खुदाई होनी चाहिए थी उसमें भी पैसे की निकासी हुई, बंदरबाट तो हुआ, लेकिन कागज़ कलमों तक सीमित रह गई। इंदिरा आवास में जिन गरीबों को इंदिरा आवास दिया जाता है उसमें तकरीबन 20 से पच्चीस हज़ार रुपया कमीशन लिए जाते हैं, शायद तब लाभुक को पैसा मिलता है। इस तरह के अनेकों योजना जो सरकार जो चला रही है उस योजना में जनता के हित के लिए सरकार की योजना तो है, लेकिन उसे अमल करवाने के लिए कहीं न कहीं अधिकारी पीछे रह जा रहे हैं। और इस गांव के जो लोग हैं, इनके द्वारा अधिकारियों को सूचना तो दी गई, कई बार सूचित भी की गई कि क्या क्या खामियां हैं, उन खामियों को सरकार के अधिकारी आकर सुधार करे ताकि एक बेहतर काम हो सके। और जब बेहतर काम होगी तो गांव और समाज के लिए एक बेहतर कदम होगा और सरकार की उपलब्धियों की ये लोग जानेंगे। लेकिन उन तमाम चीज़ों पर सरकारी अधिकारियों के द्वारा अनदेखी कर दी गई, नहीं तो मुखिया और वार्ड सदस्य पर कार्रवाई हुई, नहीं तो अन्य अधिकारियों के द्वारा इस पर गंभीरता से जांच की गई। समस्या कई है, हम हम आपको और भी इस तरह का समस्याओं को दिखाएंगे। मैं।